अभिनेता Sanjay Dutt इन दिनों काफ़ी बीमार चल रहे हैं। उन्हें दो तीन दिन पहले सांस की दिक्कत के चलते लीलावती अस्पताल में भर्ती किया गया था। वहीं उनका कोरोना टेस्ट भी नेगेटिव पाया गया था। लेकिन अब ऐसी खबर आ रही है कि उनकी तबीयत में कुछ परेशानी है, जिसके चलते उन्हें कुछ समय के लिए काम से छुट्टी लेनी पड़ी है। बताया जा रहा है कि उन्हें लंग्स का थ्री स्टेज कैंसर है। इस वजह से वो फ़िल्मों से कुछ समय के लिए दूरी बना रहे हैं। उनकी आने वाली फ़िल्म सड़क टू को लेकर इस समय चर्चा और भी ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन इस फ़िल्म का ट्रेलर तय समय पर रिलीज़ ना होने की वजह से अब इसको टालने की खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि फ़िल्म के ट्रेलर की रिलीज़ डेट आगे बढ़ा दी गई है। जानकारी के मुताबिक पिछले दिनों आलिया भट्ट ने भी इस फ़िल्म का पहला लुक सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था, जिसके बाद सोशल मीडिया पर इसकी चर्चा काफ़ी तेज़ हो गई। लेकिन अब Sanjay Dutt की बीमारी के कारण इसको टाला जा रहा है। आपको बता दें कि इस फ़िल्म को OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज़ किया जाएगा। इस फ़िल्म में Sanjay Dutt, पूजा भट्ट, आलिया भट्ट, आदित्य रॉय कपूर नजर आएँगे। Sanjay Dutt की तबीयत की जानकारी कोमल नाहटा ने ट्वीट कर दी थी। संजय से जुड़े सूत्रों के मुताबिक वो लंग्स कैंसर से पीड़ित हैं और उनका परिवार उन्हें जल्द ही इलाज के लिए यूएस ले जाने की तैयारी में है। Sanjay Dutt ने भी ट्वीट कर बताया कि दोस्तों, मैं मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए काम से एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूँ। मेरी फैमिली और दोस्त मेरे साथ हैं। मैं अपने शुभचिंतकों से अनुरोध करता हूँ कि चिंता ना करें, आपके प्यार और दुआओं से मैं जल्द ही वापस आऊँगा। अब Sanjay Dutt की पत्नी मान्यता दत्त का रिएक्शन सामने आया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर कहा कि मैं उन सभी का धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने संजय के अच्छे स्वास्थ्य के लिए दुआ की है। इस मुश्किल घड़ी से निकलने के लिए हमें ताकत और दुआओं की ज़रूरत है। पिछले कुछ सालों से हमारा परिवार कई तरह की परेशानियों से गुजरा है, लेकिन मुझे भरोसा है कि ये वक्त भी बीत जाएगा। मेरी संजू के फैंस से अपील है कि वो किसी भी तरह की अटकलों और अफवाहों पर भरोसा ना करें, हमारे बस प्यार और सपोर्ट में मदद करें। मान्यता ने कहा, संजू हमेशा से ही Fighter रहे हैं, इसलिए हमारा परिवार भी Fighter है। भगवान ने एक बार फिर हमारा टेस्ट लिया है, वो देखना चाहते हैं कि हम कैसे इस चुनौती का सामना करेंगे। हमें बस आपकी प्रार्थना और आशीर्वाद की ज़रूरत है। हमें पता है हम जीतेंगे, जैसा कि हम हमेशा जीतते आए हैं। इसलिए इस मौके पर रोशनी और सकारात्मकता फैलाने में इस्तेमाल करें। गौरतलब है कि इस वक्त संजय के परिवार में टेंशन का माहौल देखा जा रहा है।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।